एक हमें पहले इस एंगल से डालना है, चेन क्लीनर और चेन ल्यूग, ये जब तक पूरी चेन कवर नहीं हो जाती, फिर हमें इस एंगल से डालती है, जब तक पूरी चेन कवर नहीं हो जाती है, भगवान कुछ तो दो हमें, जो हमारी परिशानिया खताम हो जाएं, वाओ, भागवान का आशिरवाद ये है WD-40 हाँ भाईयो भेनो WD-40 सौ मर्च की एक दवा ये है दवा शाम को लेंगे हम धारू अब देखते हैं कि ये क्या गाम करती है जैसे कि ये चरनबर जो आवाज आती है ना बाइकों में गाड़ियों में कर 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 पर पर वो सारी ठीक करता है ये मॉस्टर जो सीलन आ जाती है चीजों के अंदर उसको दूर कर देता है इलेक्ट्रोनिक्स की सीलन को दूर कर देता है दूसरा ये clean and protect सबसे अच्छी बात है ये cleaner तो ही ये प्रोटेक्ट भी करता है और ये लूप भी करता है अब वो में करके दिखाता हूं कि क्या-क्य अब ये चीजे पढ़ लो ये ये करता है और आता है बहुत सस्ता इसका जो रेट है 110 रुप अब हम इसको ट्राइन करकर के देखते है अलग-अलग चीजों पे इतनी सारी बाइक ख़़िये एक वहां ख़़िये बहुत सारी बाइक्स ख़़िये हमारे पास अब हम इससे पास होगा WD-40 इसको एक्टिवेट करो इसकी एक थासियत है यह चेन को क्लीन भी करेगा और ल्यूब्रिकेट भी करेगा यानिके चेन को साफ भी करेगा और उसके नदर ऑइलिंग भी कर देगा तो अब हम करके देखते हैं बाइक स्टार्ट करने के बाद बाद बाइक को अ यह जब तक पूरी चेन कवर ने RS formerly फिर हमें इस एंगल से डाल दिंए जब तक पूरी चेन कवर ने यह घाती है तो चेन लूबगेंट चेंग जरी बहुत है एकी हच्छा है कि मानने वही बात है अब जैसे चैन में ने डाले आप हम बाइक में सकते इसको किसी भी ऐसी जिगां पर जोगत वहां रही है तो जैसे यह तो इसको और यहां इसको थोड़ सा स्प्रे कर दूगा और यहां पर इसको स्प्रे कर दूगा तो इससे क्या होगा कि यह इसको क्लीन कर देगा लूप कर देगा और प्रोटेक्ट कर देगा यह वादर प्रूफ बना देता है चीजों को ऐसे ही आपको जहां पर भी को इसी भी चीज के दर आवा वहाँ पर दो नाइच जा कर स्प्रेया दिया क्या जैसे ये उते हैं यह जब टाइट हो जाते हैं जग लगने लग जाता है यह फिर मटी लगने लग चाती है तो लाए-चाफ ये क्या ब्हुत थोला सा यूज होता है अब हम देखते हमारे टीट है और ये अठाल्ट तो हमारी हेडलाइट्स का यह वाइसर अजिए शीशे यह ह 약 16 मेंज कि इसमर इसम अपने बाइगा वाइक लेना घर तुम्हारे ऐसे वाले हो रहें देखो अभी यह साफ नहीं है बिल्कुल बीप्लिए नहीं अब स्की अपर थोड़ा सा डुड़ी वाटकी डालींगे और इ और यह चमक गई तो और चिकनी भीह गई पहले से, अब जैसे यह बाई शीविठेग से यह हमें जंग राए जंग लग रहा हो यह कुल Is जंग लग रहा है, अब देखो इस केंद्र है वह सब्सक्राइख यह सब्सक्राइख आइए. baixo ये पे फरेशह मार देता हूं और यह बिल्गुल जीन हो जाएगा और जिसे यह वहा इसका ये में यह करने porter ventっ-break कंडतो देख लिया अब घर की चीजे भी होती जैसे हमारे दर्वाजे उते कैंद्र कुंडिया होती है यह ऐसे बाइस करती यह और इन में जंग लगा होता हैतो हम इसको डाल सकते हैं एके यह मल्डी पर्बबस है scars जंग तो हटाएगा उसको लुब्रिकेट भी करेगा तो जैसे स्कूटर ट वह मग यूज करते हैं तो माझत कोटर के प्लास्सिक के पार्त होते हना यह ऐसे हो जाते है फेड़ फेड से वई याई से हैजी ही से हो जाते ही यह एक अपरопर अब देखा फर्क पहले कैसा था और अब कैसा हो गया कुछ दिनों तक ऐसी रहेगा बाकि इसको धूप में जितना खड़ा करोगे इसको उपर साबून लगवागे साफ कर रवाऊगे तो यह वला प्लास्टिक जो होता है यह सूख जाता है उसके जो साबून के जो होते ना या फिर टाइट होती है या फिर यह जाती नहीं अंदर कुछ लोगी और कुछ लोगी जो ऐसे ओन ओफ करने वाला यह जो होता है ना इसके अंदर यह टाइट होके ओन ओफ होती है क्या करो आप इसको हलका सा खोलो और इसके अंदर इसको हलका सा बस स्प्रे कर दो और समूथ हो जाएगा और अच्छा भी लगता है फिर बाइक और गाड़ीों में भी लॉक्स होते हैं ऐसे वाले लॉक्स इसके अंदर यह लोए का ही होता है तो टाइन के अगॉर्डिंग यह ताइट हो जाता है इसके जंग लग जाता है अभी मेरा नया है इसलिए जंग साफ कर देगा ग्रीस लगीवी चीज को साफ कर देगा चेन क्लीनर बहुत अच्छा है अब जैसे यह बाई गुई इसके अंदर जैसे यह स्टैंड है यह जाम है तो यह जाम है इसको डालते के साथ हीOOOO बेटरी जैसे हमारी बैटरी होती अब इस कि पूरानी है इस नहैं प्रेट्रोलियम जाली ग्रीस pricing लोगा हें सासुμεर जम कि जो यह बैटरी टर्मिनल्स होते हैं इनके इननना जंग लग जाता है उसी को जंग ना लगे उसी को हटाने के लिए और लुब्रिकेशन के लिए है WD-40 बहुत ही अच्छा प्रोडेक्ट है एक बार यूज करो मेरे पास इसका छोटा सा कैन है लेकिन इसके बड़े-बड़े कैन भी आते हैं तो उसके भी लिंक्स में दे दूआ और मैंने कुछ और भी छोटे-मोटे जो प्रोडेक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में डाल दी है सबसे अच्छी बात यह कि Amazon की साइट से आप खरीद होगे तो विश्वास होता है दिल में कि अगर कुछ खराब निकला तो वापिस भी जा सकता है तो वीडियो देखने के बाद वह लिंक्स ज़रूर चेक आउट करना जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हैं क्योंकि बहु लिंक्स थे अच्छी अच्छी प्रोड़क्स के वह मैंने रख दिये अपनी डिस्क्रिप्शन में तो जैसे मेरी टीशेट पर लिखा है गेटिंग स्टॉंगर इच डेए एसे हम अपनी बाइकों को कारों को स्टॉंगर बनाते हैं इच डेए कैसे उनको मेंटेन कर गें औ ऐसी चीजें ऐसे अच्छे अच्छे प्रोड़क्त तो चलो इसी के साथ करते हैं बाइबाई टेक केर सी यू कीप वाचिंग कीप रॉकिंग बाइबाई